Hello friends, this is your mentor Naveen and welcome back to my YouTube channel जहां पर हम कर रहे हैं Commerce के Business Studies अब्जाक की पूरी डीटेल के साथ तैयारी दोस्तों प्रीविएस वीडियो में मैंने आप से शेर किये थे ये Hindu and divided family के concept उसके पूरे system के साथ बात की थी जो पूरे इंडिया में applicable है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं H.U.F. के features के बारे में इससे पहले में आप से request करना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारी YouTube चानल पर नए हैं और आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी सी हमारे इस चानल को subscribe कर दीजिए और बार आइकन तो जल्दी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो के अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँच पाएं तो चलिए दोस्तों आज के इस topic को हम जल्दी से शुरू कर लेते हैं topic होगा दोस्तो features of Hindu undivided family H.U.F. या Hindu और विभाजित परिवारों की विशेशताई या उनके लक्षन का है तो उस्तों पहली characteristics की तरह बरते हैं जिसमें लिखा गया है कि Hindu divided family की पहली characteristic है membership by birth जन्म से ही सदस्यता मिल जाती है जैसा कि मैंने आपसे पहले भी conditions में भी apply किया था कि इस परिवार में जन्म लेने मात्र से ही आप इस विवसाय के सदस्या बन जाते हैं तो इसकी सबसे बड़ी विशेशता यही है कि जैसे ही आप इस Hindu divided family में जन्म लेते हैं आप बिदा किसी agreement के ही इस परिवार के क्या बन जाते हैं Member बन जाते हैं किया है अब बात करते हैं हम second feature की जो है management इस पूरे business को manage कौन करेगा इस पूरे business को जो control करेगा वो होगा करता मैंने पहले भी ये word पिछली वीडियो में clear किया था करता कौन होता है old age person सबसे बड़ी उमर का व्यक्ति इस घर का करता होता है वो करता ही पूरे business की क्या करता है management करता है और इसी करता को right होता है किसी भी contract और agreement को पास करने का या उसको sign करने का clear करते हैं और हमारी तीसरी विशेष्टा है दोस्तों membership आपको मैंने बता दिया है दो minimum member होने required है और successive generation होनी जरूरी है ठीक है आप उत्तरा धिकारी होगे दादा के पिता आगे आपके पिता ह हो जाएंगे फिर आपके पिता से आगे आप पुत्र होंगे फिर कल को आपका पुत्र आगे होगा तो यह successive generation पर काम करती है जिस पर दो तीन पीडियां होनी जरूरी हो जाती है ठीक है इसके बाद हम बात करेंगे liabilities की दोस्तों हमने बात किती unlimited liability और limited liability के concept पर मैं आपको ब की personal assets incurred नहीं की जाती हो उसे बोला जाता है limited liability आपको समझना यह है कि करता जो परिवार का मुख्या है सबसे बड़ी उम्र का व्यक्ति है जो सारे management कर रहा है उस करता की liability हमेशा unlimited होगी इस मीनदार करता अगर कल को business की संपत्ती बेशने से loan repayment नहीं हो पा रही तो करता अपनी personal assets को sale करेगा उस loan की उस debt की repayment के लिए लेकिन जो co-personers होते हैं जो बाकी सह समानशी होते हैं उनकी liability हमेशा limited रहती है अपने particular share का ही loss bear करेंगे अदर्वाइस अपनी personal assets को वो include नहीं करेंगे विच इस कौल limited liability so we have to understood that the unlimited liability is of करता and करता has unlimited liability that is why he pay all over the debt co-personers have has only limited liability they are not liable to pay the debts exceed limits of their shares okay next विशेश्टा जो हमारी है वह माइनर मांबर और व्यस्क साजहदा माइनर को नहीं होते है 18 वर्से का मायू की व्यक्ति ठीक है 18 वर्से का मायू का जो बच्चा है जो बालक है उसके उपर कोई पाबंदियां कोई restriction नहीं है वो कोई बिना restriction के इस HVF family का क्या बन सकता है member बन सकता है और HVF family में ही एक ऐसी बात है जिसमें कोई भी माइनर इसका member बन सकता है अगर आप बात करेंगे registration की तो जी हां registration बिलकुल compulsory है और registration इत्रा compulsory है कि आपको हिंदू लोग के according government से एक certificate issue करवाना होता है कि आप इस business को run करने वाले हैं clear है और last आपका जो feature है वो है अधिकार rights की बात हो रही है और यहां पर यह कहा गया है कि co-personers भले ही management में भाग नहीं लेते हैं लेकिन दोनों जो भी co-personers होंगे इनके पास right है यह पूरे business के पूरे कोई भी record को check कर सकते हैं या किसी भी account की जानकारी ले सकते हैं यह इनके पास विशेश अधिकार है इनके पास right है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपके साथ दिसक्स किये हैं हिंदू undivided family के features अगली वीडियो भी हम बात करेंगे नीजी उपक्रम के एक नई forms की तब तक के लिए इस वीडियो को ध्यान से देखिए पढ़िए सुनिए और समझे और आपके कोई भी डाउट या कोई विक्वारी जों तो मुझे comment box में जाकर के जरू चीजी सुनिए कोई गया मैं जाकर के लिए कोई बात के लिले का लिए और समय कोई हैं जो समय कोई पर आपके कोई प्याब्सक्म